Tech Tips के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ किस तरह आप PhonePay पे अपना एकाउंट क्रियेट कर सकते हैं दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करना ना भूलिएगा साथी बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजेगा जिससे मेरे हर लेटिस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें दोस्तो Google Play Store में जाकर PhonePay एप को इंस्टॉल कर लीजे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है लिंक का यूज करकर भी आप सीधे इंस्टॉल कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो मैं PhonePay एप ओपन कर लेता हूँ दोस्तो PhonePay एप ओपन हो चुका है एप ओपन होते ही आप से वो मोबाइल नमबर एंटर करने बोलेगा जो आपके SIM1 में नमबर है वो नमबर आपको बाइडेफॉल दिखाएगा अगर आप उस नमबर से PhonePay एकाउंट क्रेट करना चाहते हैं तो उसको सेलेक्ट कर लीजिए अगर दूसरे नमबर से आप बनाना चाहते हैं तो None of the above option है इससे सेलेक्ट करकर अपना दूसरा नमबर एंटर कर सकते हैं तो दोस्तो जो नमबर मुझे दिखा रहा है उस नमबर को मैं सेलेक्ट कर लेता हूं दोस्तो जैसी आप नमबर सेलेक्ट करेंगे आप से कुछ पर्मीशन मांगेगा तो अलाओ करते चाहिएगा जैसी आप allow करेंगे आपके नंबर को verify करने के लिए OTP भेजेगा और automatically थोड़ी देर में OTP को verify कर लेगा देखिए OTP auto verify हो चुका है थोड़ी देर में आपको phone pay app के home पर ले जाएगा दोस्तो phone pay app के home पर आ चुके है OTP के successfully verify होने के बाद और आप से कुछ permission मांग रहा है तो allow कर दीजे allow करते ही दोस्तो आप phone pay app के home screen में आ जाएंगे और इसके दूसरे features को use कर पाएंगे दोस्तो ये थे आसान से steps जिनको follow करकर phone pay पर अपना account create कर सकते हैं उम्मीद करतों आपको ये वीडियो समझ में आया होगा वीडियो को like करिए चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते है अगले वीडियो में